हेलो स्टूडेंट्स, हम Operating System के अंदर deadlock का चैप्टर डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने देखा कि deadlock क्या है, फिर हमने बात की deadlock प्रिवेंशन के बारे में, फिर हमने देखा था deadlock अवॉइडेंस के बारे में। इसके बाद जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है deadlock detection and recovery. हम Operating System के अंदर जितना मर्ज़ी deadlock को प्रिवेंट कर लें या अवॉइड कर लें, हमारे पास कुछ सिचुएशंस ऐसी होती हैं कि हमारे पास deadlock ओकर हो जाता है, तब हमें ज़रूरत पड़ती है deadlock को डिटेक्ट करने की और फिर इसको रिकवर करने की। तो आज हम यही देखेंगे कि किस तरह से हम अपने deadlock को डिटेक्ट करते हैं और उसको रिकवर करते हैं। तो पहली रीज़न deadlock को ऑकर होने की वो ये होती है कि लिमिटेड नंबर ऑफ रिसोर्सेज। हमें पता है कि हमारे पर्सनल कंप्यूटर के अंदर हमारे पास जो रिसोर्सेज होते हैं वो लिमिटेड होते हैं, क्योंकि हमने अपने बजट को मेंटेन रखना होता है। तो हमारी कॉस्ट को मेंटेन करने के लिए हमारे पास जो रिसोर्सेज होते हैं वो लिमिटेड होते हैं। तो जब हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज होंगे तो हमारे पास चांसेस होंगे कि जो deadlock है वो ऑकर हो। ये तो पहली रीज़न है। दूसरी रीज़न ये है कि बाज़ दफ़ा deadlock prevention and avoidance techniques not implemented, कि आपके सिस्टम के अंदर deadlock को प्रिवेंट करने की या अवॉइड करने की टेक्निक्स इंप्लीमेंट ही नहीं होती। इसकी बहुत सारी रीजंस हो सकती हैं, Operating System की स्पीड को बेहतर बनाने के लिए या किसी और रीज़न की वजह से कुछ सिस्टम्स के अंदर ये टेक्निक्स इंप्लीमेंट नहीं होती, तो तब भी हमारे पास चांसेस होते हैं कि deadlock ओकर हो। सो, जब deadlock ओकर होता है तो इसलिए हमें deadlock को डिटेक्ट करना पड़ता है। तो बात करते हैं deadlock Detection की। If a deadlock occur in the system, it must be detected and recovered. अगर सिस्टम के अंदर deadlock ऑकर हो चुका है तो हमें इसे डिटेक्ट करना और रिकवर करना ज़रूरी होता है। Therefore, we need some methods for deadlock detection and recovery. इसलिए हमें कुछ मेथड्स की ज़रूरत पड़ती है जिसकी मदद से हम deadlock को डिटेक्ट कर सकें और फिर उसको रिकवर कर सकें। सो, ये जो मेथड्स हैं इनको आप कहते हैं डिटेक्शन एल्गोरिथम्स। और ये एल्गोरिथम्स दो डिफरेंट सिनेरियोज में काम करते हैं। पहला सिनेरियो ये है single instance of each resource, कि जब आपके पास रिसोर्स के एक ही इंस्टेंस होता है, मिसाल के तौर पर आपके पास एक टेप ड्राइव है, एक रैम है, एक सीपीयू है, इसको आप कहते हैं सिंगल इंस्टेंस ऑफ रिसोर्स। दूसरा सिनेरियो ये होता है मल्टीपल इंस्टेंस ऑफ रिसोर्स, कि एक रिसोर्स के आपके पास मल्टीपल इंस्टेंस हैं, यानी कि आपके पास तीन से चार टेप ड्राइव्स हैं, इस तरह से तीन से चार सीपीयू हैं, मल्टीपल इंस्टेंस हैं एक रिसोर्स के। तो दोनों के लिए डिफरेंट एल्गोरिथम इस्तेमाल किए जाते हैं। सिंगल इंस्टेंस के लिए जो हम एल्गोरिथम इस्तेमाल करते हैं वो है वेट फॉर ग्राफ। ये बेसिकली रैग एल्गोरिथम की बेसिक टाइप है। RAG means resource allocation graph की बेसिक टाइप है, जिसमें हम साइकिल को डिटेक्ट करते हैं। अगर हमारे ग्राफ के अंदर साइकिल क्रिएट हो जाता है तो it means हमारा deadlock ओकर हो चुका है। एग्जाम्पल देखें, let's suppose आपके पास एक प्रोसेस वन है, एक प्रोसेस टू है और दो रिसोर्सेज हैं, रिसोर्स वन और रिसोर्स टू।
रिसोर्स वन सपोज असाइन है प्रोसेस वन को और रिसोर्स टू असाइन है प्रोसेस टू को। So let's suppose process one request कर देता है कि मुझे ये रिसोर्स टू चाहिए और प्रोसेस टू रिक्वेस्ट करता है कि मुझे ये रिसोर्स वन चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो एक साइकिल बन रहा है। जब ग्राफ के अंदर ये साइकिल बन जाता है इट मीन्स कि आपका डेडलॉक ऑकर हो चुका है। सो इस तरह से हम वेट फॉर ग्राफ एल्गोरिथम की मदद से साइकिल डिटेक्ट करके अपने डेडलॉक को डिटेक्ट कर लेते हैं। सेकंड एल्गोरिथम जो हम मल्टीपल इंस्टेंस के लिए इस्तेमाल करते हैं वो है बैंकर्स एल्गोरिथम। बैंकर्स एल्गोरिथम हमने लास्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस किया था, जिसमें हमने एक एग्जाम्पल की मदद से समझा था कि बैंकर्स एल्गोरिथम किस तरह से वर्क करता है। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो मैं रिकमेंड ये करूँगा कि आप वो लेक्चर पहले देख लें, क्योंकि उस लेक्चर को देखे बगैर आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा। उसमें हमने डिस्कस किया था कि हमारे पास एक वेक्टर होता है नीड वेक्टर, जिसमें हम बताते हैं कि हमारे प्रोसेस को कितने रिसोर्सेज रिक्वायर्ड हैं। सपोज हमारे पास पी नोट प्रोसेस को फाइव थ्री थ्री रिसोर्सेज रिक्वायर्ड हैं और पी वन प्रोसेस को वन वन टू रिसोर्स रिक्वायर्ड हैं। और हमारे पास जो अवेलेबल वेक्टर है, इनके अवेलेबल रिसोर्सेज हैं वो कुछ यूँ हैं ज़ीरो वन वन। अब हमने करना क्या होता है, हमने इन प्रोसेसेस के रिसोर्सेज को कंपेयर करना होता है अवेलेबल रिसोर्सेज के साथ और चेक करना होता है क्या मैं इन प्रोसेसेस को इंटरटेन कर सकता हूँ। तो क्या पी नोट को मैं इंटरटेन कर सकता हूँ? पी नोट के अगर आप रिसोर्सेज देखें तो इसको ज़्यादा रिसोर्स चाहिए और हमारे पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं वो कम है, तो इट मीन मैं पी नोट को इंटरटेन नहीं कर सकता। इस तरह से पी वन को भी वन वन टू रिसोर्सेज चाहिए, जबकि मेरे पास ज़ीरो वन वन रिसोर्सेज हैं, तो इसका मतलब हुआ कि मैं पी वन को भी इंटरटेन नहीं कर सकता। तो यहाँ आपको पता चल जाएगा कि आपके पास डेडलॉक ऑकर हो चुका है। ये जो कॉन्सेप्ट है ये बैंकर्स एल्गोरिथम वाली वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया हुआ है। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ तो आप पहले वो वीडियो देख लें, आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक मिल जाएगा। सो बैंकर्स एल्गोरिथम हम मल्टीपल इंस्टेंस के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब ये तो हो गया एल्गोरिथम, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ये राइज होता है कि हम इन एल्गोरिथम्स को एग्जीक्यूट कब करेंगे? क्या ये हर वक्त एग्जीक्यूट होते रहेंगे? ऐसा तो हम कर नहीं सकते क्योंकि इससे हमारे Operating System की स्पीड बहुत स्लो हो जाएगी। So detection algorithm need to be executed to detect a deadlock. Deadlock detect करने के लिए हमें इन एल्गोरिथम्स को एग्जीक्यूट करना पड़ता है। The frequency and time when we run such algorithm is dependent on various factors. कि हम इन एल्गोरिथम्स को कितनी दफ़ा या किस टाइम पे रन करेंगे ये मुख्तलिफ फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जिनमें से दो इंपॉर्टेंट जो फैक्टर हैं वो कुछ यूँ हैं। पहला, we could run the algorithm on every resource request, कि हम इन एल्गोरिथम को तब चलाएं जब कोई प्रोसेस रिसोर्स की रिक्वेस्ट करे। पहला तो मेथड ये है। Second, we could run the algorithm from time to time like every hour और एट रैंडम टाइम्स, और ऐसा भी हो सकता है कि हम इसको हर एक घंटे या कुछ डिफरेंट टाइम्स के बाद हम चेक करें क्या डेडलॉक तो ओकर नहीं हो चुका। तो ये दोनों मेथड्स में से हम कोई भी मेथड चूज़ कर सकते हैं डिटेक्शन एल्गोरिथम्स को एग्जीक्यूट करने के लिए। अब ये तो था Deadlock Detection कि हमारे पास डेडलॉक ऑकर हुआ और हमने इसको डिटेक्ट कर लिया। अब हमने बात करनी है कि डेडलॉक को रिकवर किस तरह से किया जाए। हमें पता तो चल गया कि डेडलॉक ऑकर हो चुका है, लेकिन अब हमने इसको क्या करना है, रिकवर करना है। We can recover from a deadlock by using two approaches. हम दो अप्रोचेस की मदद से डेडलॉक से रिकवर कर सकते हैं। वो है, पहली है प्रोसेस टर्मिनेशन और सेकंड है रिसोर्स प्रीम्पशन। पहले की बात कर लेते हैं प्रोसेस टर्मिनेशन क्या है। इसमें कहता है we can terminate all processes involve in deadlock, कि डेडलॉक के अंदर जो जो प्रोसेसेस इन्वॉल्व हैं हम सबको टर्मिनेट कर देंगे। एग्जाम्पल देखें, लेट्स सपोज हमारे पास तीन प्रोसेसेस हैं, P naught, P one and P two, और हमारा डेडलॉक यहाँ पर ओकर हो चुका है। अब हम करेंगे क्या, इन तीनों को टर्मिनेट कर देंगे और फिर इसको रीस्टार्ट करेंगे वन बाय वन करके। इससे भी हमारा डेडलॉक रिकवर हो सकता है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है कि ये बहुत ही कॉस्टली मेथड है कि अगर आप तीन प्रोसेसेस को टर्मिनेट कर देंगे तो आपका बहुत सारा जो वर्क है वो वेस्ट हो सकता है। तो ये एक बहुत रिस्की और कॉस्टली मेथड होता है। सेकंड इसी के अंदर ऑप्शन है we can terminate them one by one until the deadlock disappear. कि हम ऐसा भी कर सकते हैं कि एक एक प्रोसेस करके टर्मिनेट करें। इससे हो सकता है कि एक जगह ऐसी आए कि आपका डेडलॉक ख़त्म हो जाए। एग्जाम्पल देखें, लेट्स सपोज आपके पास ये P naught, P one, two, P two, P three और पी फोर प्रोसेसेस हैं। यहाँ पर डेडलॉक ओकर हो चुका है। अब हम करेंगे क्या, सपोज हम इनमें से एक प्रोसेस को टर्मिनेट कर देंगे। मैंने यहाँ पर पी फोर को टर्मिनेट कर दिया। अब हम चेक करेंगे क्या इन चार प्रोसेसेस में डेडलॉक अभी भी मौजूद है। यहाँ पे बहुत हाई चांसेस हैं कि इनमें से डेडलॉक ख़त्म हो जाए, लेकिन अगर इनमें से डेडलॉक अभी भी ख़त्म नहीं हुआ तो हम एक और प्रोसेस यानी कि पी थ्री को टर्मिनेट कर देंगे। अब दोबारा चेक करेंगे क्या ये प्रोसेसेस डेडलॉक फ्री हो चुके हैं। अगर तो डेडलॉक फ्री हो चुके हैं तो हम इन प्रोसेसेस को चलते रहने देंगे, अगर नहीं हुए तो हम इनमें से एक और प्रोसेस को टर्मिनेट कर देंगे। ये भी एक कॉस्टली मेथड है, लेकिन ये, ये फर्स्ट ऑप्शन की निस्बत एक बेहतर सोल्यूशन है। तो इस अप्रोच को हम कहते हैं प्रोसेस टर्मिनेशन मेथड। सेकंड आपके पास जो है वो है resource preemption. This approach takes resources from waiting processes and give them to other processes. इस अप्रोच में हम करते क्या हैं, हम एक प्रोसेस से रिसोर्सेज लेते हैं और दूसरे को दे देते हैं। किस तरह से एक एग्जांपल देखें, सपोज आपके पास पी नॉट, पी वन और पी टू ये तीन प्रोसेसेस हैं और इन तीनों को ये रिसोर्सेज असाइन है फाइव, थ्री और फाइव, और इनको मज़ीद जो रिसोर्सेज चाहिए वो कुछ यूँ हैं, पी नॉट को सेवन चाहिए, पी वन को वन चाहिए, पी टू को टू चाहिए, जबकि हमारे पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं वो हैं ज़ीरो। तो यहाँ पर ये डेडलॉक क्रिएट हो चुका है।
अब हमें करना क्या है, किसी एक प्रोसेस की रिसोर्स लेकर दूसरे प्रोसेस को दे देने हैं। सपोज मैं यहाँ पर पी वन को लेता हूँ, मैं पी वन की ये जो तीन रिसोर्सेज हमने इसको दिए हुए हैं ये इसे ले लेता हूँ, तो हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज क्या हो जाएंगे, थ्री। और अब ये थ्री जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं वो मैं क्या करूँगा, ये जो पी टू प्रोसेस है इसको प्रोवाइड कर देता हूँ। इसको दो रिसोर्सेज चाहिए, यानी इन तीन में से दो मैं इसको जब प्रोवाइड करूँगा तो ये हो जाएंगे सेवन, और हमारे पास एक अवेलेबल रह जाएगा और इसको रिक्वायर्ड ज़ीरो रह जाएंगे, यानी इसको तमाम के तमाम रिसोर्सेज मिल चुके हैं। अब ई टू जो है वो अपनी वर्किंग कंप्लीट करेगा, कंप्लीट करने के बाद ये तमाम के तमाम जो सेवन रिसोर्सेज हैं ये वापस रिटर्न कर देगा, तो हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज हो जाएंगे एट। अब अगर आप देखें तो अब इन एट रिसोर्सेज की मदद से ये दोनों प्रोसेसेस में से किसी एक प्रोसेस को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारा जो डेडलॉक है वो रिकवर हो जाएगा। और इस मेथड को हम कहते हैं रिसोर्स प्रीम्पशन मेथड, जिससे हम डेडलॉक की रिकवरी कर सकते हैं। सो आज हमने बात की कि हम डेडलॉक को डिटेक्ट किस तरह से कर सकते हैं और डिटेक्ट करने के बाद उसको रिकवर किस तरह से कर सकते हैं। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much.